बिहार में जितने भी नियोजित शिक्षक हैं, उन सभी भाई बहनों को विशिष्ट शिक्षक बनाए जाने के लिए शिक्षक सक्षमता परीक्षा का शेड्यूल जारी हो गया है और उसका नोटिफिकेशन या एडवर्टाइजमेंट और विज्ञापन भी जारी हो गया है। इसके बारे में वीडियो बना रहा हूं, लेकिन करीब 10 से 12 चीजें ऐसी हैं, इवन that जो एडमिट कार्ड है उसको भी आप लेकर के सीधा आप सोच रहे हैं कि एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेंगे और एग्जाम दिएंगे, ऐसा भी पॉसिबल नहीं है। तो बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें आपको इस वीडियो में बता रहा हूं, जैसे कि एडमिट कार्ड आप डाउनलोड करेंगे, फिर आपकी सैलरी वाला मामला उसमें अंकित होगा, फिर वो दोबारा सत्यापित होगा, फिर आपको अपलोड करना पड़ेगा, तब आप एग्जाम दे पाएंगे। ऐसी बहुत सारी चीजें आपको इस वीडियो में बताऊंगा। स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल Competiton Boss पर, मैं हूं आपका दोस्त नितेश। इस वीडियो में बात करेंगे शिक्षक सक्षमता परीक्षा 2024 की, जो कि फर्स्ट टाइम होने जा रही है। अब ये सबसे पहली बात तो ये कि इसमें आवेदक कौन होंगे, कौन इसमें फॉर्म भर सकेगा। है तो एक तरीके से ये टीचर भर्ती, लेकिन कौन इसमें आवेदक होगा? तो इसमें जितने भी बिहार सरकार के स्थानीय निकाय हैं उनके द्वारा राज्य के प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालयों में जो भी टीचर्स कार्यरत हैं, जो नियोजित हैं, जो वहां पर अपना काम कर रहे हैं या सेवारत हैं, वो इसके लिए योग्य होंगे, ठीक है ना। तो प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों के टीचर्स। तो चार फेजों में होगी एग्जाम, पहली से पांचवी, छठी से आठवीं, नवीं से दसवीं और ग्यारहवीं से बारहवीं, जैसा कि आपकी टी आर ई वन और टी आर ई टू हुई थी ना, उस तरीके से। एक फरवरी से पंद्रह फरवरी तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे और आपका जो एग्जाम है वो भी संभवतः फरवरी के लास्ट वीक में हो सकता है। डेट तो इन्होंने सोलह फरवरी भी दी है, पर सोलह फरवरी की संभावना कम है क्योंकि पंद्रह तक तो आवेदन ही होंगे, फिर बीच में बवाल ना हो ऐसा भी संभव नहीं है। तो फरवरी के लास्ट वीक में एग्जाम हो सकता है और फरवरी के थर्ड वीक में आपके एडमिट कार्ड आ सकते हैं, अगर सब कुछ सही चला तो ये पॉसिबल है, क्योंकि जस्ट इसके बाद लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लग जानी है और फिर अप्रैल में, मई में लोकसभा चुनाव भी होना है। तो ऐसी स्थिति में एग्जाम तो हो सकता है डिले हो, पर हो सकता है कि बीपीएससी करा भी दे, जैसा कि अभी तक एग्जाम करवाए हैं। अब बात कर लेते हैं कि इसमें जो प्राथमिक शिक्षक हैं या प्रारंभिक टीचर्स हैं, वो अपने हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, उर्दू, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, शारीरिक शिक्षा के आवेदन कर सकेंगे। क्लियर है? अच्छा, एक चीज और है इसमें, मैंने आपको बताया चार जगह से बहाली होगी ये, एक से पांच, छह से आठ, नौ से दस और ग्यारहवीं बारहवीं के लिए। इसका एग्जाम पैटर्न एक बार समझ लो आप। एग्जाम पैटर्न क्या है कि इसमें एक सौ पचास अंकों के एक सौ पचास क्वेश्चन आएंगे आपके, और फॉर्मूला वही होगा आपका तीस अनुपात चालीस अनुपात अस्सी, यानी कि तीस जो आपके प्रश्न है, तीस जो प्रश्न तीस नंबर के हैं और ये भाषा से संबंधित होंगे। भाषा कौन सी है? हिंदी, इंग्लिश, उर्दू और बांग्ला। इनमें से चारों में से एक भाषा आपको चुननी है और जो चारों तरीके के टीचर्स हैं, पहली से पांचवी, छठी से आठवीं, नवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, सभी के लिए जरूरी होगा। तो तीस नंबर तो आपको इसके पकाने ही पकाने हैं।
फिर भाग दो में आपके 40 नंबर का सामान्य अध्ययन होगा, यानी कि जीके आपकी होगी, जनरल नॉलेज होगी। भाग तीन आपका इंपॉर्टेंट है जो 80 अंक का होगा, इसमें आपका सामान्य विशेष या फिर आपको कह सकते हैं सब्जेक्ट से संबंधित आपकी नॉलेज परखी जाएगी। तो ये आपका एग्जाम पैटर्न होगा। फीस इसमें सभी की इक्वल सौ रुपए रखी गई है, तो फीस आपको देनी होगी। अब एक पेज है इसमें, पेज ये कि ये जो एग्जाम है ये कंप्यूटर बेस पे होगा, तो आप कंप्यूटर पे प्रैक्टिस बना लें एग्जाम देने की। और जब कंप्यूटर पे होगा तो एक ही दिन में होगा संभव नहीं है, दो तीन दिन लग सकते हैं, ज्यादा लग सकते हैं, कई पारियों में हो सकता है। तो इसका नॉर्मलाइजेशन भी होगा, यानी कि सामान्यकरण भी होगा। तो ऐसे में पेपर शफल भी होगा, मार्किंग भी इसमें चेंज होगी, ठीक है। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आपको बता रहा हूं वो ध्यान रखना, जितने भी नियोजित टीचर्स हैं, चाहे वो किसी भी कक्षा के हों, पहली से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक कहीं भी हो, सबको ये आवेदन भरना है, सबको ये उत्तीर्ण भी करना है, पास भी करना है। पासिंग मार्क्स भी अलग अलग रखे गए हैं न्यूनतम। जनरल कैटेगरी के चालीस परसेंट, चालीस परसेंट कैसे, एक सौ पचास नंबर का पेपर है तो आपको साठ नंबर तो लाने ही लाने हैं, इस तरीके से आपको रखा गया है इसमें, क्लियर है। फिर बीसी के 36.5 परसेंट है, ईबीसी के 34 परसेंट है, 34, एससी एसटी को 32 परसेंट लाने हैं, दिव्यांगों को लाने हैं थर्टी टू परसेंट और महिलाओं को लाने हैं थर्टी टू परसेंट, महिला और दिव्यांगों को थर्टी टू परसेंट ही है। तो इस तरीके से आपको मिनिमम मार्क्स लाने हैं। वो जमाना गया है कि जब माइनस में भी रिजर्वेशन होने के कारण सिलेक्शन हो जाता था, टीचर बन जाते थे या सिलेक्शन हो जाता था। अब ऐसा नहीं है, क्वालिटी के लिए ऐसा करना पड़ेगा, इसका फायदा हमारे बच्चों को भी होगा। अच्छा, ये आपका सिस्टम था। सभी को फॉर्म भरना है, सभी को उत्तीर्ण करना है, न्यूनतम उत्तीर्णांक अपने रिजर्वेशन कैटेगरी के हिसाब से आपको लाने हैं। एक अच्छी बात है इसमें, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आपको सारे क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करने हैं, छोड़ना नहीं है। क्लियर है। भाषा से मैंने आपको मतलब बता दिया, तीस नंबर के तीस क्वेश्चन होंगे, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू और बांग्ला में से आपको एक भाषा चुननी होगी। तो सोच समझ के चुनना जिसमें आप पढ़ा रहे हो, जिसमें आपकी पकड़ हो। फिर जब आप, आप आवेदन भरेंगे तो भाई सब कैटेगरी में सभी सब्जेक्ट के अलग अलग कोड दिए हुए हैं, तो भरते समय कोड में गलती मत करना। टीआरई फेज टू में आप गड़बड़ कर गए थे तो कोड के कारण बड़ी परेशानी हुई थी, तो कोड में गड़बड़ मत करना, ढंग से कोड देखना है। हिंदी का कोड आपको चारों जगह अलग भी मिल सकता है, इंग्लिश का कोड चारों जगह अलग भी मिल सकता है, तो वो एक बार जरूर आपको देखना है, उसमें गड़बड़ करेंगे तो आप ही भुगतेंगे। क्लियर है। अच्छा, सिलेबस कौन सा है इसमें? सिलेबस जो टीआरई वन और टीआरई टू का सिलेबस था आपका, वही सिलेबस है, इसमें कोई भी चेंज नहीं किया गया है। न्यूनतम उत्तीर्णांक मैंने आपको बता ही दिए हैं। अच्छा, सभी को जब जितने भी उत्तीर्ण होंगे सबको प्रमाण पत्र मिलेगा, और जो आप इसमें आवेदन भरेंगे तो उसमें आपको विद्यालय आवंटन के लिए तीन विकल्प भरने पड़ेंगे, विद्यालयों के तीन विकल्प भरने पड़ेंगे। वैसे डिटेल मैंने इसका नोटिफिकेशन है वो डाल दिया है लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से जरूर देख लेना। और सुबह सुबह दो सेकंड जरूर दे देना यूट्यूब चैनल Competiton Boss को, क्योंकि वहां आपके लिए क्विज प्रकाशित होती है और वो क्विज आपके लिए बड़े काम की है।
उससे आपकी पता लग जाएगा एग्जाम की तैयारी कैसी है। अच्छा, एग्जाम फरवरी के लास्ट वीक में हो सकता है, मैंने आपको बता दिया, और इसके एडमिट कार्ड फरवरी के थर्ड वीक में आ सकते हैं। फिर भी कोई बात हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, कोई आपको प्रॉब्लम हो किसी भी तरीके की तो आप पूछ लेना। अच्छा, इसमें एक चीज और है कि जब आपके एडमिट कार्ड आएंगे तो एडमिट कार्ड आप डाउनलोड करेंगे, फिर आपकी दिसंबर तेईस की जो सैलरी है उसका सत्यापन होगा, तो आपका जो जिला अधिकारी, जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना है वो इसका सत्यापन करेगा, फिर आपको दोबारा अपलोड करना पड़ेगा, उसमें आपका आधार कार्ड आप मेंशन रखना। तो ये चीजें हैं, आपको तभी एग्जाम में आप बैठ पाएंगे। बहुत सारी विडंबनाएं हैं। अब जो इसको पास नहीं करेगा भाई वो नियोजित रहेगा, और जो पास कर लेगा वो विशेष शिक्षक हो जाएगा, उसके वेतन भत्तों में चेंज हो जाएगा, उसकी लाइफ बदल जाएगी। तो ये बिहार सरकार ने किया है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें, चैनल पसंद आए सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा देंगे आप तो वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। ऐसे किसी यूजफुल वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।